नमस्कार, जोहार मित्रों, मैं योगेश कुमार आप सभी का आपके अपने YouTube channel अपना क्लासरूम में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग झारखंड के युवाओं में खेलकूद को बढ़ावा देने के लिए एक योजना झारखंड सरकार द्वारा चलाई जा रही है। इसी योजना के संबंध में आज हम लोग बात करेंगे। इस योजना का नाम है सहाय योजना। मुख्य रूप से उग्रवाद प्रभावित जिलों में जहां पर सुविधाओं से वंचित खिलाड़ी या युवा भटकाव की स्थिति में आ जा रहे हैं, उन्हीं जिलों में मुख्य रूप से इस योजना की प्रारंभ की गई है और झारखंड सरकार की यह बहुआयामी योजना के रूप में जानी जा सकती है। दोस्तों, आज हम लोग इस योजना का विस्तार से जानेंगे क्योंकि यह झारखंड की सभी परीक्षाओं में पूछे जाने योग्य है। सहाय योजना के संबंध में आपको एक और जानकारी दे दूं कि इस योजना का कई अन्य राज्यों में भी अलग-अलग रूप में सहाय योजना के नाम से योजनाएं चलती है। तो झारखंड सरकार की ये सहाय योजना क्या है, इस बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। देखते हैं क्या है इस योजना के तहत बातें। तो इस योजना का फुल फॉर्म है आप sports action towards harnessing aspiration of youth. 15 दिसंबर 2021 से यह शुभारंभ हुई है और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा इस योजना को लॉन्च किया गया है। कहा गया है इसमें कि झारखंड में खेल कूद को बढ़ावा देने के उद्देश्य से सहाय योजना को स्वीकृति दी गई है। झारखंड सरकार ने वामपंथी उग्रवाद प्रभावित क्षेत्रों में खेलों के माध्यम से संघर्ष समाधान की दिशा में आगे बढ़ते हुए सामान्य जीवन शैली को प्रेरित करने और युवा वर्ग के विकास हेतु सहाय योजना यानी कि sport action towards harnessing aspiration of youth नाम से संचालित करने की मंजूरी दी है। यह योजना झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, खूंटी, सिमडेगा, गुमला जिलों में लागू होगी। दोस्तों, चाईबासा से यह योजना प्रारंभ की गई है। चलिए आगे देखते हैं। झारखंड के नक्सल प्रभावित जिलों में युवाओं के खेल गतिविधियों से जोड़कर उन्हें रचनात्मक बदलाव की सोच के साथ राज्य सरकार ने सहाय नाम की विशेष योजना शुरू की है।
जो युवा भटकाव की स्थिति में पहुंच जा रहे हैं, उन्हीं युवाओं को ध्यान में रखते हुए झारखंड सरकार ने इस योजना को प्रारंभ की है और इस योजना के तहत उन युवाओं में रचनात्मक बदलाव लाने की सोच रखी गई है, क्योंकि जब खेल होते हैं तो ऑटोमेटिक ही दूसरी जो गतिविधियां हैं, चाहे वह नक्सली गतिविधियां हो, चाहे जो मानसिक तनाव हो, चाहे शारीरिक स्फूर्ति की कमी हो, वह सारी चीज़ें समाप्त हो जाती है। दोस्तों, एक बात आपको बताना आवश्यक है कि झारखंड जिस प्रकार से रत्नगर्भा है, उसी प्रकार यहाँ पर प्रतिभावान खिलाड़ियों की भी कोई कमी नहीं। झारखंड के कई खिलाड़ी, आप इतिहास उठा के देखेंगे खेलों का, तो झारखंड के ऐसे कई खिलाड़ी हैं जिन्होंने राष्ट्रीय ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अपना नाम बुलंद किया है और झारखंड का नाम रोशन किया है। जयपाल सिंह मुंडा हो, चाहे दीपिका कुमारी, महेंद्र सिंह धोनी हो, वरुण एरन हो, इन ऐसे हजारों नाम आपको मिल जाएंगे जो खेलों के प्रति अपनी योगदान से झारखंड को राष्ट्रीय पटल पर और अंतर्राष्ट्रीय पटल पर लाने में कोई कसर नहीं छोड़ा है। इसी उद्देश्य से चाईबासा के एसोसिएशन ग्राउंड में बुधवार को झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खेल प्रतिभाओं को बढ़ावा देने के मकसद से सहाय योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत सरकार ने दो से दस हजार रुपये तक की प्रोत्साहन राशि, यहाँ पर कोई इसे पेमेंट ना समझ ले, ये एक प्रोत्साहन राशि देने की घोषणा की है। प्रोत्साहन राशि खेल को बढ़ावा देने के लिए या किसी भी चीज़ को बढ़ावा देने के लिए दी जाती है, या किसी प्रकार का मानदेय या वेतन नहीं समझा जाए। इसमें, इस योजना में शुभारंभ के दौरान ही सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि ग्रामीण स्तर से लेकर प्रखंड और जिला स्तर तक खिलाड़ियों का चयन होगा, उसी के आधार पर उन्हें राष्ट्रीय स्तर तक पहुंचाया जाएगा। इसकी सारी जिम्मेवारी सरकार की होगी। पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा के अलावा यह योजना सरायकेला खरसावां, खूंटी, गुमला और सिमडेगा में भी इसकी शुरुआत की जाएगी। इसके बाद इसकी सफलता के आधार पर अन्य जिलों में भी इस योजना को बढ़ावा दिया जाएगा।
इस योजना का उद्देश्य है कि इन जिलों में जमीनी स्तर पर जो प्रतिभावान खिलाड़ी हैं उनकी पहचान करना है, ताकि खेलों के माध्यम से युवाओं में स्वतः स्फूर्ति की भावना उत्पन्न हो और वे अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित हो सके। योजना के जरिए युवाओं के साथ संवाद स्थापित करने और उन्हें केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं के जरिए जागरूकता पैदा करना इसमें शामिल है। इस योजना के तहत ब्लॉक, नगर निकाय, जिला और राज्य स्तर पर लड़के लड़कियों के लिए फुटबॉल, हॉकी, एथलेटिक्स, वॉलीबॉल और अन्य खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन अलग-अलग किया जाएगा। दोस्तों, इस योजना का मूल उद्देश्य जो है वह है सभी युवाओं को जोड़ना रचनात्मकता के दृष्टिकोण से। एथलेटिक्स के तहत यहाँ पर 100 मीटर, 200 मीटर और 400 मीटर के साथ में लॉन्ग जंप का भी आयोजन किया जाएगा। ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायत और शहरी क्षेत्रों में वार्ड स्तर पर 14 वर्ष से 19 वर्ष के लड़के और लड़कियों का खिलाड़ियों के तौर पर रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा और यह कार्य खंड विकास अधिकारी या नगर निकाय के मुख्य कार्यपालक अधिकारी के जरिए किया जाएगा। पंजीकरण कर इन खिलाड़ियों का डेटाबेस तैयार किया जाएगा और ग्राम पंचायत और शहरी क्षेत्रों में वार्ड स्तर पर फुटबॉल, हॉकी, वॉलीबॉल की अलग-अलग टीमों के रूप में चयन किया जाएगा। जैसा कि पहले ही मैं बता चुका हूं कि इसके बाद इन टीमों के बीच में प्रतिस्पर्धा होगी और जो इस प्रतिस्पर्धा में विजयी होंगे उन्हें आगे बढ़ने का मौका भी मिलेगा और साथ में ही प्रोत्साहन राशि भी दी जाएगी। झारखंड सरकार की यह योजना मूल रूप से नक्सलवाद को समाप्त करने की दिशा में एक कदम मानी जा सकती है और अगर ये योजना सफल होती है तो दोस्तों इतना याद रखें कि नक्सलवाद की ओर जो युवा मुड़ रहे हैं उन युवाओं को सही रास्ते पे लाया जा सकता है। झारखंड सरकार की यह योजना बहुत ही बहुउद्देशीय योजना के रूप में बनकर सामने आई, यही हम उम्मीद कर सकते हैं। और परीक्षा के दृष्टिकोण से जो इम्पोर्टेंस है उसे हम लोगों ने लाइन कर लिया है। आप सभी का धन्यवाद। और अगर आप झारखंड की परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो अपना क्लासरूम को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर नए हैं चैनल में तो सब्सक्राइब कर लें और अगर पहले से सब्सक्राइब किए हैं तो कृपया लाइक बटन को दबा दें और आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपका कमेंट हमें नया नए चीज़ करने का अवसर प्रदान करती है और इस नए क्लेवर और नए फ्लेवर के साथ आप लोगों के सामने नए नए तरीकों से, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज मिल सके, यह काम अपना क्लासरूम कर रही है। आप सभी का प्यार का आशा करता हूँ और आप सभी का एक बार धन्यवाद करता हूँ। धन्यवाद।